Global iTi के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Employability skills का, ठीक है। Employability स्किल के ऑलरेडी हमने प्लेलिस्ट में क्वेश्चंस तो करवा दिए हैं आपके, जो भी चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट है। आप देखेंगे तो Employability स्किल की जो है दो प्लेलिस्ट आपको मिलेगी, एक लाइव क्लासेस के नाम से और एक में क्वेश्चंस होंगे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एमसीक्यू के नाम से। तो अगर आपको एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाना है तो आप सारे क्वेश्चन एक तरफ से देख लीजिए, उनको प्रिपेयर कर लीजिए। बाकी क्लासेस में हमने ज़्यादा नहीं, पाँच सात क्लासेस दी है, क्योंकि इसका जो सिलेबस होता है ज़्यादा ऑर्गेनाइज नहीं होता है और आपको भी पता होगा बहुत बेहतर क्लासेस नहीं मिल पाती हैं। फिर भी हम टॉपिक वाइज जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स में पूछे जाते हैं उनको लेकर classes day by day prepare कर रहे हैं। तो उसी क्रम में आज हम आगे बढ़ेंगे और Employability स्किल का एक चैप्टर है जिसका नाम है उद्यमिता, और इसको इंग्लिश में अगर आप कहेंगे तो इसको कहते हैं entrepreneurship, ठीक है। तो मैं इसके कुछ पॉइंट्स और इसमें जो रिलेटेड आगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। बाकी चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ऐसी क्लासेज और भी आपको इन फ्यूचर भी मिलेंगी, प्लस ऑलरेडी अपलोडेड है। सबसे पहले तो entrepreneurship से दो चार आ, हर बार हम देखते हैं किसी न किसी एक एक बार के गैप पर इसे एक क्वेश्चन आपको जरूर मिल जाता है इस चैप्टर से। तो कोई भी चार पांच पॉइंट बस मैं आपको बताऊं, बहुत लंबा लेसन नहीं होगा, इसमें से कोई ना कोई आपको एग्जाम में ज़रूर मिलेगा देखने को। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि उद्यमिता क्या है, ठीक है। तो उद्यमिता को जानने के लिए हमें इसमें एक वर्ड है, दो वर्ड से बना हुआ है, तो पहले उस वर्ड को हम बाहर निकालेंगे और उसको हम समझेंगे कि वो क्या होता है। उद्यमिता में एक वर्ड है आपका उद्यमी, ठीक है। तो उद्यमिता को जानने से पहले हमें जानना पड़ेगा उद्यमी को। तो उद्यमी का अगर आप यहाँ पे इंग्लिश निकालेंगे तो इसको इंटरप्रेन्योर कहेंगे, इंटरप्रेन्योर, ठीक है। Entrepreneurship मतलब उद्यमिता और इंटरप्रेन्योर मतलब उद्यमी। अब उद्यमी को जानने के लिए भी एक नए वर्ड को हमें जानना पड़ेगा, ठीक है। इसको जानने के लिए हमें ये जानना पड़ा और इसके लिए भी एक नई चीज़ चाहिए, ठीक है। अब वो क्या होगा, वो होता है हमारा उद्यम, अगर हिंदी में आप कहते हैं तो, ठीक है। और अगर इंग्लिश में मान के चलिए चलिए इसको हम बिजनेस बोल सकते हैं, बिजनेस। तो ये तीन शब्द हैं, इनको आप ध्यान से समझिए, आपका कॉन्सेप्ट एक बार में क्लियर हो जाएगा कि सबसे पहले बिजनेस, ठीक है, फिर इंटरप्रेन्योर उद्यमी, फिर entrepreneurship. तो उद्यमी कौन होता है, हम बीच से स्टार्ट करते हैं। उद्यमी कौन होता है या एंटरप्रेन्योर कौन होता है? तो जो बिजनेस, यानी जो बिजनेस को स्टार्ट करता है, ठीक है, जो बिजनेस को स्टार्ट करता है और उसके द्वारा कुछ पैसे कमाता है उसको हम उद्यमी कहते हैं। जैसे एग्जांपल मैं दे देता हूँ, कोई अपनी वेल्डिंग शॉप ओपन किया है, मैं टेक्निकल एग्जांपल दूंगा क्योंकि आप लोग टेक्निकल कोर्सेज से जुड़े हुए हैं। कोई अपना वेल्डिंग शॉप शुरू किया या कोई मान लीजिए लेथ मशीन वगैरह के साथ कुछ छोटा काम मार्केट में एक दो एक शॉप ले लिया, वहाँ पर काम कर रहा है, तो ये उसका क्या कहलाएगा, बिजनेस, उद्यम कहलाएगा। और इसको स्टार्ट करने वाला जैसे कि आप अगर स्टार्ट कर रहे हैं तो आप तो आप उद्यमी कहलाएंगे, ठीक है। तो एक बार मैं एक सेंटेंस बोलूँगा, उसको आपको ध्यान से सुनना है कि किसी बिजनेस यानी उद्यमी कौन होता है, वह व्यक्ति जो किसी बिजनेस को स्टार्ट करके उससे पैसे कमाता है उसको उद्यमी कहते हैं, और यह जो प्रक्रिया है इसको उद्यमिता कहते हैं। शायद आपने ध्यान से सुना होगा, उद्यमी कौन होता है, उद्यम करता है, मतलब इसको स्टार्ट करके पैसे अर्न करता है, ठीक है। यानी बिजनेस को स्टार्ट करके उद्यमी यानी एंटरप्रेन्योर जो है वो बिजनेस स्टार्ट करके पैसे कमाता है, और इस प्रोसेस को, ये जो प्रोसेस हो रहा है, इतने ये ये प्रोसेस जो हो रहा है, इसी प्रोसेस को कहते हैं हम, इसी प्रोसेस क्या कहते हैं, entrepreneurship, ठीक है। इसी प्रोसेस को उद्यमिता बोला जाता है। तो ये जो दो तीन शब्द हैं और एक सेंटेंस है, इसमें से आपको कोई ना कोई क्वेश्चन मिल जाएगा। कई बार ये पूछ देता है कि बिजनेस को करने वाला, यानी यह बोल देता है कि एंटरप्रेन्योर एंटरप्रेन्योर कौन होता है, ठीक है, नीचे दो तीन ऑप्शन दे देता है, या entrepreneurship क्या है, तो वो एक प्रोसेस है, प्रोसेस है बिजनेस को स्टार्ट करने का या उससे अर्निंग का। तो इस तरह से क्वेश्चंस बनते हैं, ये आपके जो दो तीन बिंदु हैं इन्हीं से, तो मैंने सोचा इसको आपको डिफाइन कर देता हूँ। बाकी अब हम इसमें आगे बढ़ते हैं, क्योंकि बिजनेस है तो बिजनेस में कुछ अच्छी चीज़ें होंगी, बुरी चीज़ें होंगी, तो उसको समझेंगे कैसे, पहचानेंगे कैसे, तो उसके लिए एक टेक्निक है, ठीक है। टेक्निक मेरा नहीं है, टेक्निक है जिसको हम कहते हैं स्वॉट, ठीक है। स्वॉट वर्ड भी आपको मिल जाएगा, कई बार इसका फुल फॉर्म ही पूछ देता है एग्जाम में, काफ़ी ये भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं एकदम महत्वपूर्ण जो आपके बिंदु हैं उन्हीं को उठा रहा हूँ, टच कर रहा हूँ। ये जो होती है आपकी एक एनालिसिस टेक्निक है, कई बार ये भी पूछ देता है ये क्या है स्वॉट, तो स्वॉट एक एनालिसिस टेक्निक है, ठीक है। एनालिसिस टेक्निक मतलब आपने देखा होगा कि आजकल एनाल एनालिटिक्स मतलब एनालिसिस का नाम काफ़ी फेमस है, जैसे कि आ, कुछ जैसे वॉर एनालिसिस होते हैं जो, या फिर कुछ हमारे जो आ, ऐसे लोग होते हैं जो कंट्री में कितना खतरा है क्या है, वो बैकग्राउंड में काम करते रहते हैं, मतलब वो देखते रहते हैं कहाँ से अटैक हो सकता है, क्या हमारी लूज पॉइंट है, हम कहाँ पे लड़ाई में जीत सकते हैं, तो ये सब एनालिसिस करते हैं। तो उसी तरह से बिजनेस को भी एनालिसिस करने के लिए एक टेक्निक बनाई गई है, उसको हम स्वॉट टेक्निक कहते हैं, एस डब्ल्यू ओ टी। और इसका काम होता है कि हमारे बिजनेस को, जो बिजनेस हमारा चल रहा है या जो हम स्टार्ट करने वाले हैं, उसमें क्या अच्छी बुरी, क्या अच्छी बातें हैं, क्या बुरी बातें हैं, क्या प्रॉब्लम हो सकती है, इन चीज़ों को वो आ, समझने में हमारी मदद करता है, ठीक है। और स्वॉट का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है एस, चलिए मैं आपको अलग अलग लिख के बता देता हूँ। ये होता है स्ट्रेंथ, ठीक है, और ये होता है वीकनेस और अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी की स्पेलिंग गलत है शायद, यही होती है, चलिए आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद होता है थ्रेट, ठीक है। अब स्ट्रेंथ मतलब शक्ति, ठीक है, कमजोरियां, ये अवसर, ये भय या डर, ठीक है। अब इसमें हम बात करते हैं कि हमारे बिजनेस से कैसे रिलेटेड हो सकते हैं। हमारा जो प्रोडक्ट है या हम जो बिजनेस स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो उसकी जो स्ट्रेंथ है उसमें ऐसी क्या खास बात है कि लोग उसे चाहेंगे खरीदना। यानी अगर फॉर एग्जांपल अगर हम आ, कोई लेथ मशीन हम बनाना शुरू कर देते हैं, ठीक है, या इलेक्ट्रिशियन के हम इलेक्ट्रिक आपका ड्रिल मशीन स्टार्ट कर देते हैं बनाना, मार्केट में ऑलरेडी इतनी ड्रिल मशीन है, तो हमारे अंदर यानी हमारे ड्रिल मशीन या हमारे प्रोडक्ट में ऐसी क्या क्वालिटी है या हमारे सर्विसेज में ऐसी क्या क्वालिटी या स्ट्रेंथ है जिसकी वजह से लोग उसे पसंद करेंगे या खरीदेंगे इतने मार्केट में मौजूद होने के बाद भी। तो वही चीज़ हमें एनालिसिस करना होता है। तो उस एनालिसिस को, के पॉइंट को ही क्या कहा जाता है, स्ट्रेंथ कहा जाता है कि हमारी जो शक्ति है यानी हमारे अंदर जो क्वालिटी है वही हमारी स्ट्रेंथ होती है। वो किसी व्यक्ति की भी हो सकती है, बिजनेस के भी, प्रोडक्ट की भी, सब पे लागू होती हैं चीज़ें। उसके बाद वीकनेस, सिंपल सी बात है कि कोई प्रोडक्ट है, हो सकता है उसमें कुछ ऐसी खामियां भी होंगी, ठीक है। अगर हो सकता है आप ड्रिल मशीन चला रहे हैं, उसकी एक आपकी लिमिट होगी, एक लिमिट के बाद वो लोड नहीं ले पाता होगा, बंद हो जाता होगा या उसकी बाइंडिंग जल जाती होगी। तो हमें ये जो है पॉइंट जो वीकनेस का है यही फाइंड आउट करना होता है। इसको हम ढूंढते हैं और उसको सही करते हैं। ज़रूरी होता है हमें अपने वीकनेस को भी जानना, क्योंकि अगर हम अपने वीकनेस को जानेंगे नहीं और मार्केट में हम अपने प्रोडक्ट को लॉन्च कर देते हैं तो क्या होगा, फेल्योर हो जाएगा, हमारा बिजनेस नहीं चलेगा। तो यही चीज़ है सेकंड वाला वीकनेस, कि हमें अपने बिजनेस का जो है कमज़ोर पॉइंट या उसमें जो हम प्रोडक्ट बना रहे हैं उसमें क्या खामियां हैं, क्या गलत चीज़ें हैं या जो खराबी है उसको हमें ढूंढना होता है, दूसरों के अपेक्षा हम कितने गड़बड़ है। तो ये हमारा पॉइंट वहाँ पे काम आता है, ठीक है। तो उसको हम वीकनेस फाउंडिंग कहते हैं। उसके बाद आते हैं अपॉर्चुनिटी।
पहले तो हमने प्रोडक्ट देख लिया कि कितना अच्छा है या कितनी डिमांड है, दूसरा जो प्रॉब्लम्स थी उसमें हम उसको सही कर लेंगे, तीसरा अपॉर्चुनिटी, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी पॉइंट है क्योंकि प्रोडक्ट बना देने से कुछ नहीं होता। अब देखने वाली बात यह है कि अगर फॉर एग्जांपल एक नॉर्मल एग्जांपल लेता हूँ जनरल लाइफ का जो आपको समझ में आ जाएगा कि अगर किसी मोहल्ले में किसी मोहल्ले में सभी लोग एक तरफ से वेजिटेरियन हैं, सब लोग दाल चावल सब्जी खाना चाहते हैं, और वही उसी मोहल्ले में कोई मीट की शॉप खोलेगा तो क्या वहाँ पे उसका समझदारी कही जाएगी? नहीं। क्यों? क्योंकि उसे ग्राहक नहीं मिलेंगे खरीदने वाला। तो हमें हमेशा अपॉर्चुनिटी देखनी होती है कि कहाँ पे ऐसा अवसर है जो हम बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं, उसकी डिमांड कहाँ पर ज़्यादा है, तो हम पहले वहाँ स्टार्ट करें या वहाँ के लिए करें। जैसे अगर इंडिया में आपको गाड़ी ले आना है, कार लॉन्च करना है, तो आपकी कार में माइलेज भी अच्छा होना चाहिए, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना होता है। तो कुछ जगहों पर क्या होता है, माइलेज मायने नहीं रखता, वहाँ पे महंगे जैसे हो सकता है वहाँ पे बहुत पैसे वाले लोग होते हैं तो उन्हें पावरफुल इंजन और लुक चाहिए होता है, ठीक है। और कई जगहों पे कम पैसे वाले लोग होते हैं तो उनको क्या चाहिए होता है, कम पैसे में ज़्यादा माइलेज वाली गाड़ी चाहिए होती है, लुक ज़्यादा मैटर नहीं करता। तो यही है, हमें मौके को पहचानना होता है, अपॉर्चुनिटी को देखना होगा कि जो प्रोडक्ट या जो बिजनेस हम स्टार्ट करने जा रहे हैं उसका वहाँ पर मौका है या नहीं है। तो ये तीसरा पॉइंट जो है हमारी यही हेल्प करता है इस टेक्निक में, ठीक है। तो जब हम ये तीन चीज़ें समझ लेते हैं तो चौथा हमें ये समझना होता है कि मार्केट में आने के बाद हमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ठीक है। ये आपकी लोकल प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, कई तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है। कंपटीशन का कि जिस जिससे कम्पीट कर रहे हैं, या अगर लाइव ऐसे नॉर्मल आपको समझ समझाने की कोशिश करूँ मैं, तो कई बार क्या होता है, कुछ रोड रोड ऐसे होते हैं जहाँ पर कुछ लोगों की बसें चलती हैं, ठीक है। तो कोई नया आदमी वहाँ पे अपनी बस चलाता है तो उसे डर रहता है कि उनका नुकसान कर सकते हैं, उनके साथ तोड़ फोड़ कर सकते हैं। तो इसी तरह से बिजनेस में भी होता है कि आप जहाँ पर इस्टेब्लिश करने जा रहे हैं वहाँ पर आपको अपना चेक करना पड़ेगा कि जो थ्रेड है, यानी जो डर है, जो धमकी है या जो खतरे का जो लेवल है वो ज़्यादा तो नहीं है, ठीक है। कि किसी आप ऐसी जगह पे बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे हैं जहाँ पे बहुत सारी दिक्कतें आने वाली हैं, आपकी कोई बिजली पानी बंद कर दे या ऐसी प्रॉब्लम आने वाली है, तो इस चीज़ को भी एनालिसिस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये होती है स्वॉट टेक्निक। और इसके बाद की जो टॉपिक है हम आगे बढ़ते हैं इसमें। अगला टॉपिक जो होगा हमारा वो है इंडस्ट्री को हम क्वालिफ क्लासीफाई करेंगे कि जो इंडस्ट्री है वो कितने टाइप की होती है, ठीक है। जो इंडस्ट्री है वो कितने टाइप की होती है जो गवर्नमेंट ने डिसाइड कर रखा है। तो इसमें सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो ये होता है आपका लार्ज इंडस्ट्री, ठीक है। उसके बाद होता है आपका स्मॉल इंडस्ट्री, इसके बाद आपका वेरी स्मॉल इंडस्ट्री और एक अलग टाइप की इंडस्ट्री होती है जिसको हम कहते हैं ऑक्सिलरी। देखिए लार्ज मतलब आपको पता ही है, बड़ी इंडस्ट्री की बात कर रहा है, बड़ा उद्योग, स्मॉल इंडस्ट्री छोटा उद्योग, वेरी स्मॉल मतलब बहुत छोटा, और ऑक्सिलरी एक नया वर्ड आपको शायद लग रहा होगा तो इसको मैं बता दूं, ये सहायक होता है, ठीक है, सहायक इंडस्ट्री मतलब जो हेल्प हेल्प करती हो, कि मैं इसमें आगे डिस्कस करूंगा, एक एक करके आपको बताता हूँ। लार्ज इंडस्ट्री वो होती है, गवर्नमेंट का एक स्केल है, गवर्नमेंट कहती है कि 150 या इससे अधिक लोग जहां काम करेंगे उसको वो लार्ज इंडस्ट्री की कैटेगरी में रखा जाता है, ठीक है। उसके बाद आते हैं स्मॉल इंडस्ट्री का। तो स्मॉल इंडस्ट्री में 50 से 100 लोग जहां पर काम करते हैं और इसको स्टार्ट करने में या इसमें जो इन्वेस्ट किया गया है वो 35 लाख रुपए से अधिक ना हो, ठीक है, 35 लाख रुपए तक के इसमें इन्वेस्टमेंट हो, ठीक है, 35 लाख रुपए तक इन्वेस्टमेंट हो, 50 से 100 लोग लगभग काम करते हो, 100 से ज़्यादा ना हो, 50 और 100 के बीच में हो, तो उसको स्मॉल इंडस्ट्री कहते हैं। ये जो डेटा है इसमें 10, 5, 20 का फर्क हो सकता है, क्योंकि ये किताबों में एडिशन के हिसाब से बदलते रहते हैं। कभी 2014 में कुछ और था इनका लेवल, 2016 में कुछ और हो जाएगा, 2018 में कुछ और हो जाएगा, तो कुछ लोग कमेंट करके नीचे बताने लगेंगे। तो एक बेसिक आइडिया है, थोड़ा बहुत प्लस माइनस हो सकता है, पहले बता रहा हूँ आपको। उसके बाद अब वेरी स्मॉल इंडस्ट्री, तो वेरी स्मॉल इंडस्ट्री जनरली इसमें 10 लोग मैक्सिमम काम करते हों, ठीक है, 10 लोग इसमें काम करें, उससे कम, ठीक है, 10 या 10 से कम लोग जहाँ काम करते हैं उसको वेरी स्मॉल इंडस्ट्री कहा जाता है। और इसमें जनरली जो इसकी लागत या जो इसमें इन्वेस्टमेंट होता है वो 2 लाख के अप्रॉक्स में, अधिकतम 2 लाख रुपए तक जो लगा हो, तो ऐसे इंडस्ट्री को हम वेरी स्मॉल कहते हैं, ठीक है। कई जगहों पर इसको माइक्रो भी कहते हैं, तो ये देखने वाली बात है। उसके बाद ऑक्सिलरी इंडस्ट्री कौन होती है? ऑक्सिलरी इंडस्ट्री को गवर्नमेंट अपने तरफ से बढ़ावा भी देने की कोशिश करती है, और इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है कि जो लार्ज इंडस्ट्री है आपकी, लार्ज इंडस्ट्री के लिए ये काम करेगी और इसके लिए इसके लिए मशीन और पार्ट्स वगैरह बनाएगी, ठीक है, मशीन या पार्ट्स वगैरह बनाती है ये, इसीलिए इसको सहायक कहा जाता है। ये लार्ज, इसका अपना मतलब अपने लिए नहीं, ये लार्ज इंडस्ट्री के लिए काम करती है, ठीक है, इसके लिए पार्ट्स, मशीनें, ये सब चीज़ें तैयार करती है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको समझने में आसानी के लिए बता दूं, लार्ज इंडस्ट्री में अगर हम बात करते हैं मारुति की, मारुति कार, ठीक है, मारुति अपनी कार बना रही है। अब क्या करती है कि मारुति अब कार तो बना रही है, सबको पता है, लेकिन अगर ये सब कुछ नहीं बनाती है, ठीक है, उसके जो है जो ग्लासेज होते हैं, जो शीशे हैं या इंडिकेटर हैं या कुछ हो सकता हो छोटे मोटे स्क्रू हो, ऐसे पार्ट्स छोटे छोटे मारुति के लिए कम से कम पचास सौ कंपनियां काम करती हैं, वो इसको सप्लाई देती हैं। कोई इसके लिए टायर के बीडिंग बना रहा है, कोई शीशे की जो रबड़ होती है ऊपर नीचे उसे बना रहा है, कोई हैंडल कवर बना रहा है। तो ये अलग अलग जो इसके पार्ट्स हैं, इसके लिए जो काम करती हैं उन्हीं इंडस्ट्रीज को क्या कहा जाता है, सहायक इंडस्ट्रीज कहा जाता है। और इनको गवर्नमेंट भी काफ़ी बढ़ावा देती है। इससे क्या होता है कि जो बड़ी इंडस्ट्रीज हैं उनको और ज़्यादा प्रोडक्शन वगैरह करने में हेल्प मिलती है, प्लस जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी बढ़ जाती हैं। तो ये जो होती हैं ऑक्सिलरी इंडस्ट्रीज़ का काम यही होता है कि जो लार्ज इंडस्ट्रीज़ हैं उनके लिए काम करती हैं, इसीलिए इनको सहायक कहा जाता है। ठीक है, होपफुली आप लोगों को ये क्लियर होगा। अब हम आगे बढ़ेंगे, एक टॉपिक और है, जनरली इसका ज़्यादा तो कुछ आता नहीं है क्वेश्चन, लेकिन इसमें है तो मैं आपको बता देता हूँ, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। ठीक है, ये उद्यमी से ही रिलेटेड है, ये वर्ड है तो इस पर डिस्कस कर लेते हैं। इसमें ज़्यादातर आप लोगों को पता ही होगा सेल्फ एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, और गवर्नमेंट हमेशा इस पर फोकस करती है। ठीक है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, स्व रोजगार। ठीक है, स्वरोजगार भी क्या है, जो उद्यमी ने जो स्टार्ट किया था उद्यम, जो entrepreneurship मैंने आपको बताया था, वो इसी का एक रूप है। ठीक है, तो स्वरोजगार क्या होता है, जनरली अगर हम अपना पैसा लगाकर अपना कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं, अपना एक रोजगार स्टार्ट करते हैं, वही आपका स्वरोजगार है। ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा बाहरी इंटरफेयर नहीं होता है। इसमें बेनिफिट क्या होते हैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के? सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पहली बात की बेनिफिट ये है कि आप अपने खुद के लिए काम करते हैं, आप स्वतंत्र होते हैं, आप अपने मालिक होते हैं, आपके ऊपर कोई ज़्यादा दबाव या प्रेशर नहीं होता है। तो इसमें कुछ फ़ायदे भी होते हैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के, और इसके लिए आप देखे होंगे आईटीआई के खास करके कैंडिडेट्स को प्रमोट करते हैं लोग कि आपको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करना चाहिए और करना भी चाहिए। अगर आपके अंदर स्किल्स हैं, कैपेबिलिटी है, तो आपको इस पर वर्क करना चाहिए। इसमें बेनिफिट ये होता है कि अगर आप किसी कंपनी के लिए आठ से दस घंटे काम करते हैं और बहुत बढ़िया काम करते हैं, तब भी उसकी जो सैलरी है दस हज़ार रुपये, तो दस हज़ार रुपये ही रहेगी। अगर पूरा मन लगा के अच्छे से काम कर रहे हैं तो भी बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर वही काम आप अपने लिए खुद के लिए करेंगे तो नॉर्मल अगर आप काम कर रहे हैं, कम मेहनत कर रहे हैं, तो हो सकता है आप दस हज़ार कमा रहे हैं, और ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, बारह चौदह घंटे मेहनत कर सकते हैं आप, तो बीस हज़ार रुपये भी कमा सकते हैं। तो ये फ़ायदा होता है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का, और इससे आपको सेटिस्फैक्शन भी मिलता है। सेटिस्फैक्शन ये मिलता है कि अगर आप किसी और के लिए काम करते हैं और बहुत मेहनत से भी करते हैं तो हो सकता है वो आपको तो लगता है क्योंकि आप कर रहे हैं, तो सामने वाले को इतना भांप पाना मुश्किल होता है कि आप उसके लिए कितना अच्छा कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो उनके लिए काम करने वाले होते हैं, तो आपको वहाँ पर उतनी वैल्यू नहीं मिलती है, तो आपका जो मोटिवेशन होता है वो कहीं ना कहीं डाउन होता है। तो ऐसे में होता है स्वरोजगार में ये सब बेनिफिट्स हैं कि आप जितना ज़्यादा काम करेंगे उतना ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। अपॉर्चुनिटी भी बहुत होती है, कई बार होता है आपका बिजनेस अच्छा चल गया तो आप लाखों में भी कमा सकते हैं, उसके बाद आप दो चार लोगों को नौकरी भी दे सकते हैं। इसीलिए गवर्नमेंट सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को हमेशा बढ़ावा देने की कोशिश करती है, ठीक है। इसी को बढ़ावा देने के लिए एक और पॉइंट इसमें आगे बढ़ जाएगा, इस पर क्वेश्चन आते हैं कि डीआईसी का कई बार फुल फॉर्म पूछ देता है, डीआईसी क्या है, ठीक है। डीआईसी, डीआईसी का फुल फॉर्म होता है district industry centre, district industry centre, ठीक है। इसका आप लोगों ने नाम सुना होगा, कई बार जो रोजगार मेले वगैरह आईटीआई के लगते हैं या जो ऑर्गेनाइज करता है वो डीआईसी ही करता है, ठीक है। तो डीआईसी का काम क्या होता है कि अपने ज़िले पर स्वरोजगार बढ़ाना, लोगों को इसके लिए मोटिवेट करना, उनके लिए फाइनेंस वगैरह की व्यवस्था करना, ये सब चीज़ें करने के लिए ही आपका इसे राज्य सरकारें चलाती हैं, लेकिन इसको जो फाइनेंस और ऐड होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट से मिलता है, ठीक है। और इसका जिला उद्योग केंद्र इसको कहते हैं, आपने शायद नाम सुना होगा, जिला उद्योग केंद्र। यहाँ पर क्या होता है कि और भी रजिस्ट्रेशन वगैरह भी होते हैं, जो लोग जैसे बेरोजगार हैं जाते हैं अपना एम्प्लॉयमेंट के लिए रजिस्टर रजिस्ट्रेशन वगैरह करवाते हैं, ठीक है। तो ये होता है डीआईसी। तो इससे ज़्यादा कुछ तो नहीं, इससे ये पूछ देता है कि इसका फुल फॉर्म वगैरह जनरली पूछ देता है, एक दो बार पूछा है Employability स्किल में। तो इस चैप्टर में बहुत कुछ नहीं था, बस मेन पॉइंट्स जो थे मैंने आपको बता दिया है। और इस चैप्टर का आपको देखना है अगर क्वेश्चंस, ठीक है, कि इसके कैसे क्वेश्चंस पूछे हैं या कैसे पूछ सकते हैं, तो आप ज़रूर जाइए प्लेलिस्ट में, ठीक है। प्लेलिस्ट में आपको आना है, फिर Employability स्किल ध्यान से आपको देखना है, Employability स्किल 1st ईयर लिखा हुआ इस तरह से एक प्लेलिस्ट होगी, उसके आगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या तो एमसीक्यू लिखा होगा, और इसमें आपके सभी चैप्टर के मिल जाएंगे, ठीक है, सभी चैप्टर के। तो इसमें देख लीजिए, आपको बेनिफिट होगा कि अभी आपने जो क्लासेस लिया उससे रिलेटेड कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं या क्या बेनिफिट है, आपको तुरंत जज करने का, सेल्फ टेस्ट लेने का भी एक बेहतर मौका मिल जाएगा। बाकी हमारे वेबसाइट पर भी क्वेश्चंस अपलोड है, आप वहाँ पर भी चेक कर सकते हैं। बाकी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और पसंद आए तो शेयर जरूर करें। Thank you.